Hello everyone, welcome to SK Patel IAS academy. इस वीडियो में हम देखेंगे छत्तीसगढ़ का जो नवीनतम 28वां जिला बना है, गौरेला पेंड्रा मरवाही, जो तीन तहसील को लेकर के बनाया गया है। इस ज़िले के बनने से प्रदेश के अन्य ज़िलों में क्या परिवर्तन आया है, गौरेला-पेंड्रा-मरवाही के बारे में जो महत्वपूर्ण बातें रहेंगी जो आगामी एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, उनके बारे में अपन अध्ययन करेंगे। यदि ये पूरे के पूरे वीडियो का, पूरे स्लाइड का यदि आपको pdf चाहिए तो आप हमारे जो है आपके टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ ही अगर आपको daily pdf चाहिए स्टडी रिलेटेड, cgpsc से रिलेटेड, करंट अफेयर से रिलेटेड, तो आप हमारे फ्री whatsapp group को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका नंबर आपके सामने है। तो आप इस नंबर पर मैसेज करके ग्रुप का लिंक जो है वो प्राप्त कर सकते हैं। शुरू करते हैं। देखिए, जो गौरेला-पेंड्रा-मरवाही आपका जिला है, इसकी घोषणा जो हुई थी वो हुई थी 15 अगस्त 2019 को। तो 15 अगस्त 2019 को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के द्वारा इस जिले की घोषणा की गई थी और यह जिला अस्तित्व में आया है 20 सितंबर 2019 को, अर्थात अधिसूचना जारी हुई है 20 सितंबर 2019 को। तो दोनों महत्वपूर्ण डेट हैं, आपको घोषणा का तिथि याद रखना है 15 अगस्त 2019 और अस्तित्व में या अधिसूचना की तिथि याद रखनी है 20 सितंबर 2019 सितंबर में। अगर हम देखें तो मातृ जिला है इसका आपका बिलासपुर, बिलासपुर जिला से पृथक होकर के ये नवीनतम जिला बनाया गया है। और इसमें तहसीलों की संख्या देखी जाए या विकास खंड देखा जाए या आपका जनपद पंचायत देखा जाए तो इनकी संख्या है तीन। जैसा कि जिले का नाम है, एक है गौरेला, एक है पेंड्रा और एक है मरवाही। लेकिन अगर हम नगरीय निकाय की बात करें अर्थात नगर पंचायत की बात करें तो मरवाही नगर पंचायत नहीं है, केवल गौरेला और पेंड्रा को नगर पंचायत के रूप में याद रखना है। तो एक बार मैं फिर से रिवीजन कर दे रहा हूँ कि घोषणा 15 अगस्त 2019 को हुई है, अधिसूचना 20 सितंबर 2019 को जारी हुई है। मातृ जिला है इसका बिलासपुर, तहसील तीन है गौरेला, पेंड्रा और आपका मरवाही, जबकि नगर पंचायत दो है गौरेला और आपका पेंड्रा। नेक्स्ट आगे और बढ़ते हैं। अगर हम देखें इस ज़िले के सीमा क्षेत्र के बारे में कि उत्तरी सीमा कौन सी है, दक्षिणी, पूर्वी, पश्चिमी में क्या है, तो आप इस मैप को देख सकते हैं कि किस प्रकार से ये जो आपका ज़िला है वो बिलासपुर ज़िले से आपका पृथक हुआ है। यदि जो नए छात्र हैं जिनको मैप के बारे में बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि छत्तीसगढ़ का कौन सा डिब्बा कौन सा आपका ज़िला है, तो सबसे पहले तो आप हमारे CG MAP के जो है आपके वीडियो पार्ट वन और पार्ट टू ये दोनों को पहले देखिए, उसके बाद इसका अध्ययन करेंगे, खास करके जो नए छात्र तैयारी कर रहे हैं उनके लिए। इन दोनों वीडियो का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे आपका मिल जाएगा। तो देखते हैं कि इसकी सीमाएँ कैसी हैं। तो अगर हम देखें तो जो सबसे उत्तरी सीमा है ऊपर की ओर, तो उत्तरी सीमा जो है वो कोरिया जिला है और कोरिया का याद रखना है मनेन्द्रगढ़ तहसील को यह स्पर्श करता है। दक्षिण में देखें तो यह जो है बिलासपुर जिले को भी स्पर्श करता है और मुंगेली जिले को भी स्पर्श करता है। मुंगेली में लोरमी तहसील याद रख लेना है और बिलासपुर में कोटा तहसील याद रख लेना है। उत्तर में मनेन्द्रगढ़ हो गया, कोरिया जिला हो गया, दक्षिण में कोटा तहसील बिलासपुर में और लोरमी तहसील हो गया आपका मुंगेली में। अगर हम पूर्व की ओर बात करें तो पूर्व में कोरबा जिला है, कोरबा का कटघोरा तहसील जो है स्पर्श करता है। पश्चिम में मध्य प्रदेश है और मध्य प्रदेश का अनूपपुर जिला इसको स्पर्श करता है। साथ ही साथ यदि हम भीतर के तहसीलों का लोकेशन देखें तो मरवाही जो है उसकी स्थिति सबसे ऊपर है, पेंड्रा जो है लगभग बीचों बीच है और गौरेला सबसे नीचे है। याद रखें कि ये कोई मानक नक्शा नहीं है, ये नक्शा सबसे सरलतम बनाया गया है ताकि आप ज़िलों की स्थिति को अच्छे समझ सकें, उसके भीतर के तहसील की स्थिति को अच्छे समझ सकें। तो याद रखना मरवाही जो है वो सबसे ऊपर है, बीच में पेंड्रा है और नीचे क्या है आपका गौरेला, उत्तर में मनेन्द्रगढ़ हो गया, कोरिया, नीचे बिलासपुर और मुंगेली, मुंगेली में लोरमी और बिलासपुर में कोटा तहसील। पूर्व की ओर देखें तो कोरबा जिला है जिसमें कटघोरा तहसील हो गया और पश्चिम की ओर मध्य प्रदेश राज्य है जिसमें अनूपपुर जिला आपको याद रखना है। अगली चीज़ों की ओर रुख करते हैं कि जिला निर्माण का क्रम यदि देखा जाए तो जिला निर्माण के क्रम में आपको ये याद रखना है कि सबसे पहले तो आपका जो इसका मातृ जिला है बिलासपुर, ये बहुत पहले बन गया था, ये बना था अठारह सौ इकसठ में। अठारह सौ इकसठ में मध्य प्रांत में जो है आपका तीन जिले बनाए गए थे, रायपुर, बिलासपुर और संबलपुर। बाद में संबलपुर जो है वो उड़ीसा में चला गया। तो अभी तो फिलहाल आप याद रखें कि अठारह सौ इकसठ में एक जिला बना था आपका बिलासपुर। उसके बाद जिला विभाजन एक हुआ था उन्नीस सौ अंठानवे में। तो उन्नीस सौ अंठानवे में जो आपका बिलासपुर है इससे दो जिले अलग हुए थे, एक था आपका कोरबा और एक आपका जांजगीर चांपा, ये दोनों बिलासपुर से पृथक हुआ था। उसके बाद जो है 2012 में बिलासपुर से एक छोटा जिला बना था आपका मुंगेली और अभी वर्तमान में 2019 में फिर से बिलासपुर से अलग हुआ है गौरेला पेंड्रा मरवाही। तो आपको कितनी बार विभाजन हो चुका है बिलासपुर में ये याद रखना है, जो है आपका स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है कि तीन बार बिलासपुर में विभाजन हो चुका है। बिलासपुर बना है अठारह सौ इकसठ में, फिर उन्नीस सौ अंठानवे में बिलासपुर से कोरबा और जांजगीर चांपा अलग हो गए, 2012 में बिलासपुर से मुंगेली अलग हो गया, 2019 में बिलासपुर से गौरेला पेंड्रा मरवाही जो है ये अलग हो गया। अब देखते हैं कि गौरेला पेंड्रा मरवाही या के 28वां जिला बनने से क्या कुछ जो है वो आपका परिवर्तन होता है। तो परिवर्तन में सबसे पहले तो छत्तीसगढ़ में जिलों की संख्या हो गई 28 अब देखते हैं कि 28 जिलों के साथ और क्या परिवर्तन आया है। तो छत्तीसगढ़ में भू आवेष्टित जिलों की संख्या हो गई 10। भू आवेष्टित जिले क्या होते हैं? तो ये होते हैं लैंड लॉक्ड डिस्ट्रिक्ट। तो ऐसे डिस्ट्रिक्ट जो न तो जो आपके दूसरे किसी राज्य की सीमा को स्पर्श नहीं करते हैं, ऐसे जिलों को जो है आपका भू आवेष्टित जिला कहा जाता है। तो पहले भू आवेष्टित जिलों की संख्या 9 थी, 9 से बढ़कर के हो गई ये 10। इसमें क्या शामिल हुआ है? तो इसमें शामिल हुआ है बिलासपुर। इधर देखिए, अगर भू आवेष्टित जिला अगर हम देखें तो एक तो हमारा सरगुजा हो गया, एक अपना जो है कोरबा हो गया, जांजगीर चांपा हो गया, नहीं नया जुड़ा है आपका बिलासपुर, ठीक है, 4 हो गए। पांचवा जो है बेमेतरा हो गया, छठवां जो है आपका बलौदा बाजार हो गया, सातवां दुर्ग हो गया, आठवां रायपुर हो गया, नौवां जो है वो बालोद हो गया और दसवां नीचे में है आपका ये सुकमा हो गया। तो ये परिवर्तन आया कि भूवेष्टित जिलों की संख्या जो है 9 से बढ़कर हो गई है 10। तो अगर भू आवेष्टित जिलों की संख्या 10 हो गई है तो अंतर्राज्यीय सीमा वाले जिले हो जाएंगे 28 में 10 घटा देंगे तो हो जाएगा आपका 18। पहले सर्वाधिक 7 जिलों से घिरा हुआ जो आपका जिला था वो केवल था बलौदा बाजार, अब कोरबा भी इसमें शामिल हो जाएगा। तो सर्वाधिक 7 जिलों से घिरा रहने वाले जिले हो जाएंगे 2। ये जो दोनों गुलाबी कलर में आपको दिखाई दे रहे हैं, ऊपर वाला जो ये वाला क्षेत्र है ये आपका कोरबा है और ये है आपका बलौदा बाजार। तो ये कोरबा और जो आपका बलौदा बाजार है सर्वाधिक 7 जिलों से जो है आपका घिरता है। दोनों के एक बार देख लेते हैं, जिनको मैप पता होगा उनको जो है आपका जिलों का नाम भी पता होगा कि अगर हम देखें नीचे से चालू करते हैं, मैं स्टार लगाते हुए जा रहा हूँ। नीचे अगर हम देखें ये एक हो गया आपका जांजगीर चांपा जो आपका कोरबा को टच करता है, ये हो गया आपका रायगढ़ 2, सरगुजा हो गया 3, सूरजपुर हो गया 4, कोरिया हो गया 5, अब ये हो गया गौरेला-पेंड्रा-मरवाही हो गया 6, इधर जो आपका बिलासपुर है ये हो गया आपका 7। तो टोटल 7 जिले जो हैं वो आपका कोरबा को टच करेंगे। उसी प्रकार से अगर हम बात करें बलौदा बाजार का, ये जो है आपका बलौदा बाजार है, तो बलौदा बाजार भी 7 जिलों से घिरता है। ऊपर से देखते चलते हैं, एक तो ऊपर में ये जांजगीर चांपा हो गया, ये हो गया बिलासपुर 2, मुंगेली हो गया 3, बेमेतरा हो गया 4, आपका जो रायपुर है ये हो गया 5, महासमुंद हो गया 6 और रायगढ़ हो गया आपका 7। तो याद रखना सर्वाधिक 7 जिलों से घिरे रहने वाले दो आपके जिले हैं कोरबा और बलौदा बाजार। ये परिवर्तन आ गया। एक चीज़ याद रखेंगे कि अब बिलासपुर की जो सीमा रेखा है वो कोरिया को स्पर्श नहीं करेगी। ये जो बिलासपुर की सीमा रेखा पहले कोरिया को स्पर्श करती थी, अब ये स्पर्श नहीं करेगी क्योंकि इसमें गौरेला-पेंड्रा-मरवाही आ गया। तो इन चेंजेस को आपको याद रखना है। एक बार मैं फिर से रिवीजन करा दे रहा हूँ कि अब जिलों की कुल संख्या हो जाएगी 28, भूअवस्थित जिलों की संख्या हो जाएगी 10, अंतर्राज्यीय सीमा पर स्थित जिले हो जाएंगे 18, सर्वाधिक 7 जिलों से घिरे जिले हो जाएंगे आपके 2, कौन कौन से? कोरबा और बलौदा बाजार।
और बिलासपुर की सीमा रेखा को अब कोरिया से स्पर्श नहीं कराना है। आगे देखते हैं कि बिलासपुर जिले में क्या परिवर्तन हुआ नए जिले गौरेला-पेंड्रा-मरवाही बनने के बाद। तो बिलासपुर जिले में पहले देखिए कि टोटल जो है आपके आठ तहसील थे। ये आठ तहसील से घट कर के अब हो गए हैं पाँच तहसील, क्योंकि वही तीन तहसील गौरेला-पेंड्रा-मरवाही को मिला के बना के नया एक जिला बनाया गया। तो वो कौन-कौन से पांच तहसील बचे हुए हैं? तो एक है आपका बिल्हा, मस्तूरी, तखतपुर, बिलासपुर और कोटा। तो ये पांच जो हैं आपके तहसील हैं। लेकिन अगर जनपद पंचायत या विकास खंड की बात करें तो इनकी संख्या हो जाएगी चार। इसमें आपको बिलासपुर को छोड़ देना है, क्योंकि बिलासपुर जो है वो आपका विकास खंड या जनपद पंचायत नहीं है, ये बिल्हा के अंतर्गत आता है। अगला देखते हैं कि क्या-क्या प्रमुख फैक्ट जो है वो आपको नए ज़िले के बारे में याद रखने हैं। सबसे पहला चीज़ तो याद रखना कि ये जो है आपका मरवाही जो है ये एक विधानसभा सीट है, जो इसकी कैटेगरी है, जो आरक्षण है वो एसटी कैटेगरी का है। लेकिन ये जो मरवाही विधानसभा सीट है या इसमें जो मरवाही तहसील है, ये लोकसभा चुनाव के समय में जो है आपका कोरबा लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत आता है। ये महत्वपूर्ण फैक्ट है जो आपको एक याद रखना है। अगर हम बात करें इस नए ज़िले में कौन सी प्रमुख जनजाति पाई जाती है, तो ये जनजाति पाई जाती है बैगा। और बैगा खास करके जो आपका गौरेला वाला क्षेत्र है, ठीक है, वहाँ पे ये जनजाति पाई जाती है बैगा। बैगा को राष्ट्रपति का दत्तक पुत्र भी कहा जाता है। हालांकि जो केंद्र शासन द्वारा घोषित पांच विशेष पिछड़ी जनजाति है, सभी को राष्ट्रपति का दत्तक पुत्र कहा जाता है। पांच विशेष पिछड़ी जनजाति कौन सी है? एक है आपका अबूझमाड़िया, एक है बैगा, बिरहोर, कमार और पहाड़ी कोरवा। तो ये अबूझमाड़िया, बैगा, बिरहोर, कमार और पहाड़ी कोरवा को राष्ट्रपति का दत्तक पुत्र भी कहा जाता है पांचों को। ऊंची चोटी अगर हम देखें इस जिले में तो ऊंची चोटी है आपकी पलमा चोटी, जिसकी ऊंचाई है एक हज़ार अस्सी मीटर। तो पलमा चोटी की ऊंचाई याद रखनी है, इसकी ऊंचाई है क्या आपका एक हज़ार अस्सी मीटर। इस जिले में अगर हम देखें प्रमुख नदी तो नदी है आपका अरपा, जिसका उद्गम होता है खोंडरी खोंगसरा की पहाड़ी। प्राकृतिक प्रदेश की अगर बात करें तो ये क्षेत्र छत्तीसगढ़ के मैदान जो है आपका जो सबसे बड़ा प्राकृतिक प्रदेश है उसी का हिस्सा होगा। चट्टान देखें तो प्रमुख रूप से इसमें कड़प्पा चट्टान पाए जाएंगे और कड़प्पा चट्टान के चलते प्रमुख खनिज हो जाएगा यहाँ आपका चूना पत्थर। अगर हम यहाँ पे इंडस्ट्रियल एरिया औद्योगिक क्षेत्र की बात करें तो प्रमुख इंडस्ट्रियल एरिया है अंजनी, जो कि पेंड्रा के अंतर्गत आता है, जिसको रानी दुर्गावती औद्योगिक क्षेत्र के नाम से भी जानते हैं। पुरातात्विक स्थल अगर हम बात करें तो यहाँ पे है धनपुर। धनपुर मरवाही तहसील के अंतर्गत आता है और यहाँ पे उत्तर पाषाणकालीन अवशेष मिले हैं धनपुर में।
पशु प्रजनन केंद्र यहाँ पे एक फेमस है जो है आपका पकरिया, यह पेंड्रा के अंतर्गत आता है। तो प्रमुख जो चीज़ आपको याद रखनी है कि सबसे ऊंची चोटी पलमा चोटी है, ऊंचाई है एक हज़ार अस्सी मीटर। नदी है अरपा जिसका उद्गम होता है खोंडरी खोंगसरा पहाड़ी से। प्राकृतिक प्रदेश छत्तीसगढ़ का मैदान, चट्टान है कड़प्पा और खनिज है आपके चूना पत्थर। औद्योगिक क्षेत्र देखें तो ये है औद्योगिक क्षेत्र अंजनी पेंड्रा, जिसको रानी दुर्गावती क्षेत्र कहा जाता है। पुरातात्विक स्थल है धनपुर, जहाँ पे उत्तर पाषाणकालीन अवशेष मिले हैं और पशु प्रजनन केंद्र है पकरिया पेंड्रा में। मरवाही वनमंडल की अगर हम बात करें, इसके अंतर्गत जो मरवाही वनमंडल है वहाँ पे सफ़ेद भालू जो है देखे गए हैं, इस चीज़ को याद रखना है। और एक परियोजना भालुओं को लेकर के चल रही है, जामवन परियोजना, जो तीन वन मंडल में इसमें शामिल होते हैं। एक मरवाही वन मंडल, एक कटघोरा और मनेन्द्रगढ़, ये तीनों वन मंडल जो है आपका को शामिल करके जामवन परियोजना चलाया जाता है। तो मरवाही तो आपका नए ज़िले में आ गया, कटघोरा कोरबा में आ गया और मनेन्द्रगढ़ आ गया आपका कोरिया में। तो इसको मिला के बनाया गया है जामवंत परियोजना। साथ ही साथ याद रखना है कि जो हमारा पेंड्रा रोड है, ये पेंड्रा रोड से छत्तीसगढ़ का पहला समाचार पत्र छत्तीसगढ़ मित्र प्रकाशित हुआ था सन 1900 में और इसके प्रकाशक थे माधव राव सप्रे। माधव राव सप्रे द्वारा यह प्रकाशित एक मासिक पत्रिका थी, ये भी आपको याद रखना है। पर्यटन स्थल की अगर हम बात करें तो पर्यटन स्थल है आपका जलेश्वर महादेव मंदिर, जो कि पेंड्रा के अंतर्गत आता है। ये बारहवीं सदी में बना हुआ कलचुरी कालीन मंदिर है। तो एक बार फिर से याद रख लीजिए कि मरवाही वनमंडल में सफ़ेद भालू देखे गए हैं। जो जामवंत परियोजना है वो मरवाही, कटघोरा और मनेन्द्रगढ़ में शामिल है और पेंड्रा रोड से आपका माधव राव सप्रे द्वारा 1900 में पहली मासिक पत्रिका या प्रदेश का पहला समाचार पत्र निकाला गया था, छत्तीसगढ़ मित्र। पर्यटन स्थल कौन सा है? तो पर्यटन स्थल है जलेश्वर महादेव पेंड्रा में, जो कि बारहवीं सदी या कलचुरी कालीन है। एक महत्वपूर्ण चीज़ याद रखेंगे कि प्रदेश का पहला विशेष अनुसूचित क्षेत्र वाला ये जिला कहलाएगा, जिसका पूरा का पूरा इलाका आदिवासी क्षेत्र है और तीनों के तीनों जो विकास खंड हैं, गौरेला, पेंड्रा, मरवाही, ये तीनों जो हैं आपके आदिवासी विकास खंड हैं। तो ये प्रमुख बातें थी जो नया जिला है गौरेला पेंड्रा मरवाही को लेकर के। यदि आपको इस पूरे के पूरे डिटेल का pdf चाहिए तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर के हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, वहाँ आपको सारे नए pdf जो हैं वो प्राप्त हो जाएंगे। तो आज के लिए धन्यवाद, थैंक.